डियर फ्रेंड्स, अगर आप podcast बनाते हैं या फिर वीडियो कंटेंट क्रिएट करते हैं तो ये टिप्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं। ध्यान से देखिए और इनको फॉलो कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला टिप क्या है? पहला टिप है important tips for podcasters and video creators. ये टिप नहीं है भाई, ये टाइटल है। अगला देखते हैं क्या है। Okay, so let's go to the next slide. This is remove background noise. It is very important. कई बार हम अपने फ़ोन से रिकॉर्ड कर लेते हैं, स्मार्टफोन से रिकॉर्ड कर लेते हैं, उसमें बैकग्राउंड नॉइस रिमूव नहीं होता है, जो कि एक अच्छी चीज़ नहीं मानी जाती है। मुझे नहीं पता था शुरू में, और मेरी वीडियोस और Podcast बड़े बेकार हुए। बट अभी एक टूल आता है जो मैं नेक्स्ट स्लाइड में लिखा है, क्रिस्प। आप क्रिस्प को अपने लैपटॉप में, मैकबुक में इंस्टॉल कर लीजिए और ये क्या करता है, आपको कुछ मिनट्स फ्री देता है हर हफ्ते। आप इसको बहुत अच्छा पाते हैं तो यकीन कीजिए कि ये माइक से बहुत अच्छा है, आपको माइक की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आप क्रिस्प से ही अपना रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। ये आपकी सारी बैकग्राउंड नॉइसेज को हटा देता है। और अगर आप क्रिस्प, क्रिस्प यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो सिंपल एक कैमटेशिया, कोई भी video editing tool like iMovie और मे बी फिल्मोरा और एनी अदर टूल कर सकते हैं डाउनलोड, और उसमें जाके अपने वीडियो की बैकग्राउंड नॉइज़ को रिमूव कर सकते हैं। अगला टिप है बहुत इंपॉर्टेंट, सारे टिप्स बहुत इंपॉर्टेंट है। ये वाला है हैव एयर इन लंग्स। अपने फेफड़ों में आप हवा रखिए। नॉर्मली होता क्या है कि अपन लोग ऐसे बैठ जाते हैं, जब ऐसे हम बैठ जाते हैं तो हमारे जो लंग्स है ना वो प्रेस हो जाते हैं, उसमें से एयर बाहर निकल जाती है और हमारी एनर्जी लेवल कम हो जाती है। And when we sit like this, हमारा एनर्जी लेवल ऑटोमेटिकली उस लेवल से ज़्यादा रहता है। तो एनर्जी मैटर्स। हमारी जो आवाज़ है उसके अंदर बेस आ जाता है जब हम सीधे बैठते हैं और लंग्स के अंदर हवा भर के रखते हैं, राइट। तो जब भी आप अपना Podcast रिकॉर्ड करें या फिर अपना वीडियो रिकॉर्ड करें, एकदम सीधे बैठें और लंग्स के अंदर हवा भर के बैठें, उससे ना आपकी आवाज़ में एक अलग ही बुलंदी बुलंदी दिखाई देगी। और ये है, आ, दूसरा है maintain super and high energy. और ये तो आपके ऊपर है, बिल्कुल आपके ऊपर है। और ये तब आती है जब थोड़ा एक्सपीरियंस हो जाता है, जब आपको यकीन होता है कि जो चीज़ आप बता रहे हो ना वो बहुत सुपर यूज़फुल है सामने वाले लोगों के लिए। तो सबसे पहले तो वो चीज़ क्रिएट कीजिए जिसमें आपको महारत हासिल है, और महारत हासिल नहीं है तो रिसर्च कर लीजिए, महारत हासिल कर लीजिए, और उसके बाद आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है ना वो नेक्स्ट लेवल का होने वाला है। सारी चीज़ें मैटर नहीं करती हैं, एनर्जी लेवल सबसे ज़्यादा मैटर करता है, बेस मैटर करता है। जो चीज़ें मैं इस बता रहा हूँ वो बहुत मैटर करती हैं। कैमरा क्वालिटी बहुत बाद की चीज़ है भाई, माइक क्वालिटी बहुत बाद की चीज़ है। इसके बिना आप बहुत कुछ कर सकते हो। मुझे जुकाम है, मेरी आवाज़ भी भारी है, बट जो एनर्जी लेवल है वो एकदम काम का है, राइट। अगला जो टिप है वो देखते हैं क्या है। अगला है यूज़ थोड़ा गलत हो गया, टू कॉल टू हो गया है, but use call to action in the end और ऑफर समथिंग। अपने podcast के एंड में या वीडियो के एंड में हमेशा कुछ ना कुछ ऑफर कर दें, कोई free course, free download, free advice, whatever. तो मैं इस कोर्स में करने वाला हूं कि ये टिप्स के बाद अगर आप चाहते हो कि मेरा एक प्रीमियम कोर्स आप करें और सारी चीज़ों को समझें कि किस तरीके से बेहतरीन PODCAST क्रिएट किया जाता है या वीडियो कैसे क्रिएट किया जाता है, उसके लिए पंद्रह हज़ार का कोर्स है जो कि हाईली डिस्काउंटेड प्राइस पर अवेलेबल है इस समय, ओनली फॉर फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़। तो फटाफट से डिस्क्रिप्शन में जाएं और वो कोर्स फटाफट से ले लें। चार सौ निन्यानवे रुपये से ऊपर का तो आजकल पिज़्ज़ा भी आता है जो कि पेट ख़राब करता है, बट ये कोर्स आपको आपका ऑनलाइन प्रेजेंस बढ़ाने में मदद कर रहा है, राइट। ये आपको ऑनलाइन प्रेजेंस बढ़ाने में मदद कर रहा है और बढ़ा लीजिए। अब आती है बात लाइटिंग की। लाइटिंग मैटर, लाइटिंग मैटर्स, ऐसे लिखना भूल गया हूँ भाई, मतलब आती है मेरे को इंग्लिश, ठीक है, मैटर्स। तो पहली बात तो है लाइटिंग थ्री पॉइंट होनी चाहिए, यानी आपके ऊपर भी लाइट होनी चाहिए, राइट में भी होनी चाहिए और लेफ्ट में भी होनी चाहिए। मैं आपको लाइटिंग दिखाता हूँ। ये मैंने लेफ्ट वाली बंद कर दी और मैंने ये राइट वाली बंद कर दी, अब ऊपर वाली जल रही है, देख रहे हो, तो तीन पॉइंट पर लाइट है। अभी मैं लाइट राइट वाली जला देता हूँ, ठीक है, अब मैं लेफ्ट वाली भी जला देता हूँ, ऑन कर देता हूँ, ओके, थोड़ी सी इंग्लिश बोल लेता हूँ। अब देखो ये हो गई थ्री पॉइंट लाइटिंग, बट यहाँ पर भी एक फंडा है कि अगर मैं ये लाइट को अपने फेस के ऊपर ज़्यादा ले आऊँ तो थोड़ा बुरा सा लगेगा, ज़्यादा ही लाइट हो गई, मतलब प्रैक्टिकल सा नहीं लग रहा है, अच्छा सा नहीं लग रहा है। बट अगर मैं इस लाइट को, लाइट का जो एंगल है अपने से दूर ले जा रहा हूँ तो ये देखो, ये अब, अब ये नेचुरल सी फीलिंग दे रहा है। तो ज़रूरी नहीं है कि वो वाइट कलर का कपड़ा ही लें, अब लाइट अगर फेस पे आ रही है डायरेक्ट तो उसको आप थोड़ा सा ना उसका एंगल डाइवर्ट कर दीजिए तो आपकी लाइटिंग ना बढ़िया हो जाती है, ठीक है ना, ये ऐसे लाइटिंग बढ़िया हो जाती है। तो ऐसे ही इस तरफ का कपड़ा लगा लेते हैं, वो कोई बहुत मुश्किल चीज़ नहीं है। आप वाइट कलर का कपड़ा मार्केट से लेकर भी लगा सकते हैं, आप प्रॉपर फोटोग्राफी वाला जो क्लोथ आता है वो ले सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन योर पॉकेट ये वाली चीज़ें भी आप कर सकते हो। तो थ्री पॉइंट लाइटिंग कर लीजिए, ये सारी टिप्स को आप समझ लीजिए और I am sure कि ये सारी चीज़ें फॉलो करने के बाद आपका PODCAST और आपकी वीडियो दोनों में भयंकर इंप्रूवमेंट आने वाला है, आप तांडव मचा दोगे। Thank you very much, have a nice time.